क्या आप जानते हैं? क्यूंकि मैं जानता हूँ कि हनुमान जी का एक ऐसा मंदिर है जहांके सैंक्डो बंदर आज भी उनके लौटने की प्रतिक्षा कर रहे हैं सीधाराम दोस्तो मैं अनुपम खेर आपके लिए लाया हूँ 21 हनुमान मंदिरों की एक अद्वुद श्रिंकला जिन मंदिरों के दर्शन मातर से आपका जीवन सफल हो जाएगा आज हम बात करेंगे शिमला के मशूर जाखू हनुमान मंदिर के बारे में जहांपे हनुमान जी संजीवनी परवत की खोज में आये थे त्रेता युग में शिरीराम और रावन के युद्ध के द्वारान लक्ष्वन जी मुर्षित हो गए थे और उन्हें बचाने का एक मातरूप चार था संजीवनी पूटी उस समय हनुमान जी ने संजीवनी पूटी लाने का जिम्मा उठाया और उसकी खोज में निकल पड़े संजीवनी की तलाश में हनुमान जी जब आकाश मार्ग से उत्तर दिशा की और जा रहे थे तब उन्हें जाखू परवत पर कुछ रिशी गण तब करते दिखे संजीवनी पूटी का पता पूछने के लिए हनुमान जी परवत पर उत्रे वहाँ उनकी भेंट याखू रिशी से हुई जिन्होंने हनुमान जी को बताया कि संजीवनी बूटी द्रोणागिरी परवत पर मिलेगी उन्होंने हनुमान जी से कुछ समय विश्राम करने के लिए भी का किन्तु हनुमान जी ने उत्तर देते हुए कहा राम काज की ने बिनू मोही कहा विश्राम तब हनुमान जी ने याखू रिशी को वचन दिया कि वापस लोटते समय वो उनसे मिलने के लिए आवश्या आएंगे उसके बाद हनुमान जी द्रोणागिरी परवत के और चल दिये और उनके साथी बंदर वहीं विश्राम करने के लिए रुख गए हनुमान जी को द्रोणागिरी परवत पर संजीवनी भूटी ढूनने में काफी समय लग गया इस वज़े से हनुमान जी को वापसी में छोटा मार्ग लिना पड़ा और वो याकू रिशी से मिले बिना ही लंका चले गए उधर जाकू परवत पर रिशी असमंजस में पड़ गए कि हनुमान जी लौट कर आये क्यों नहीं पर हनुमान जी अपने वचन के पक्के थे इसलिए वो जाकू में स्वयंभू मूर्ती के रूप में प्रकट हो गए और इस प्रकार उन्होंने याकू रिशी को दर्शन दी श्री हनुमान जी महराज का मुकमंडल बानर के समान ले परंतु श्री हनुमान जी महराज साधारन बानर ही नहीं वानर की जातिके नहीं है अथवा वो बानर नहीं है वान शीराम की सेवा के लिए राम जी के आवतार काल में प्रम्हाजी के आदेश असे देवताओंवे इस भानर का रूप धारंड है था take भगवान ने सुग्रिव के रूप में अवतार लिया, किंद्र ने बाली के रूप में अवतार लिया, पिश्वकर्मा ने नल के रूप में अवतार लिया, और अवन देवताष्ट्री हरुमान जी महराज के रूप में अवतारित हुए। आज भी बानरों को लोग देखते हैं तो भगवान श्री राम की उस सेना का राम जी के लोग परिकरों का लोगों को अस्मन होता है इसलिए बड़े ही सद्दावाव सी लोग बानर को भी अनमान जी की भावना से ही प्रणाम करते हैं वर्ष 2010 में एक भक्त ने यहां पर 108 फीट की विशाल और भव्यमूर्थी बनवाई जो शिमला के हर कोने से दिखाई देती है और यहां की सुन्दर वादियों का दिश्य और भी अलौकिक बना देती है त्रिता काल से जाकू मंदिर में हमेशा सैंक्रों बंदर रहते हैं और ऐसा माना जाता है कि यह सभी बंदर हनुमान जी के साथी हैं जो त्रिता यूग से यहां रह रहे हैं और हनुमान जी की प्रतिक्षा कर रहे हैं जै बजरंग बली सिता राम जे सिता राम, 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 सिता आदेश्याम। सीताराम जे सीताराम। सीताराम जे सीताराम। स्री सीताराम चंद्रभगवान की जे।